Hello everyone, welcome to kitchen tips. आज हम बनाने वाले हैं amrood ki chatney. इसे गुआवा की या फिर peru की चटनी भी बोलते हैं। चलो गुआवा कट कर लेते हैं। मैंने यहाँ पे वाइट गुआवा लिया है, आप चाहे तो पिंक भी ले सकते हैं। चटनी बनाने के लिए अमरूद ज़्यादा पका हुआ नहीं होना चाहिए। आपने पिंक भी गुआवा लिया फिर भी टेस्ट उसका अच्छा ही लगेगा। इसे थोड़ा रफली ही चॉप कर लेते हैं। मैंने अमरूद के सीड्स नहीं निकाले हैं, आप चाहे तो इसके सीड्स निकाल भी सकते हैं। मैं सीड्स नहीं निकाल रही हूँ। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। अमरूद को काट लिया है, चलो अब हरी मिर्चियों को भी काट लेते हैं। इसे भी हम लोग थोड़ा सा रफ ही काट लेंगे। मैंने सिर्फ तीन हरी मिर्च ली है, आप आपके टेस्ट के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। साथ ही में मैंने थोड़ा सा लहसुन भी यहाँ पे लिया है। चलो अब थोड़े से फ्रेश पुदीने के पत्ते तोड़ लेते हैं। आप चाहे तो हरा धनिया भी यूज़ कर सकते हैं या फिर हरा धनिया और पुदीने के पत्ते दोनों भी यूज़ कर सकते हैं। मैं सिर्फ यहाँ पे पुदीने के पत्ते यूज़ करने वाली हूँ। मैंने ये पुदीना घर पे ही उगाया है। अगर आपको भी जानना है कि मैंने ये पुदीना कैसे लगाया है तो नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए। अब हम लोग गुआवा पीसेस मिक्सी जार में ऐड करेंगे। उसी के साथ हम लोग कटी हुई हरी मिर्च और लहसुन की कलियां भी ऐड करेंगे। पुदीने के पत्ते को मैंने थोड़ा सा वॉश कर लिया है और उसके बाद उसको मिक्सी जार में ऐड किया है। अब हम इसमें थोड़ा सा जीरा ऐड करेंगे। साथ ही में टेस्ट के अनुसार नमक भी ऐड करेंगे और साथ ही में थोड़े से sugar भी ऐड करेंगे, इससे खट्टा मीठा टेस्ट आएगा। मैं यहाँ पे थोड़ा सा rock salt भी ऐड कर रही हूँ। अब इसमें हम लोग थोड़ा सा वाटर ऐड कर लेंगे। बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है, नहीं तो अपनी चटनी पानी पानी बन जाएगी। इसे मैंने इस तरह बारीक पीस लिया है। amrood ki chatney को एक बाउल में निकाल लेते हैं। इसे आप कोई भी स्नैक्स के साथ खा सकते हो। मैंने इसके ऊपर थोड़ा सा chat masala स्प्रेड किया है। विंटर स्पेशल amrood ki chatney रेडी है। ऐसे ही और recipes देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you for watching. Please like, share and subscribe.